नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. कई बार आप पैसे खूब कमाते हैं लेकिन टिकता नहीं है। धन हमेशा बेवजह खर्च होता रहता है। अगर आपके साथ भी ऐसी समस्या है तो आपको एक बार छोटा सा प्रयोग करना होगा। वैसे वास्तुशास्त्र कहता है कि धन नहीं टिकना घर की जो तिजोरी है, जो अलमारी है, इसकी दिशा पर भी निर्भर करता है, क्योंकि इन दोनों ही जगह आप पैसे रखते हैं लेकिन गलत दिशा के कारण धन ज़्यादा खर्च होता है। तो आप पश्चिम दिशा में कभी भी रुपये और पैसे से संबंधित चीज़ों को मत रखें, वरना वो जैसे आएगा वैसे चला जाएगा। बहुत सारे लोग घर में सीढ़ियों के नीचे अलमारी रख देते हैं, लेकिन वास्तुशास्त्र कहता है ऐसा करने से नकारात्मकता बढ़ता है, घर में दरिद्रता परेशान करती है। तीसरी बात, अलमारी में कभी भी कागज़ या फाइल ना रखें जिसमें आप पैसा रखते हैं, वरना लक्ष्मी नहीं टिकेगी। बहुत सारे लोग तिजोरी में जो रुपये पैसे हैं एक बार में सारे निकाल लेते हैं, तो ऐसा भी ना करें। आप थोड़ा सा पैसा अलग रखें जहाँ से आप खर्च करते हैं, और एकदम से खाली अलमारी दरिद्रता का कारण है, इसलिए जरा संभल के। अलमारी में अगर आप कपड़े और पैसे दोनों एक साथ रखते हैं तो कभी भी एक ही रैक में मत रखें, वरना बेवजह खर्च होंगे। अलग अलग जगह रखें। अगर आप तिजोरी में रुपये कभी भी आप नहीं चाहते हैं कि खाली हो तो हमेशा किसी कपड़े में लपेट कर पैसा रखें, माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। खासकर अगर लाल कपड़े या गुलाबी कपड़ा में लपेट कर रखें तो अच्छा है। खिड़की के पास कभी भी ऐसा अलमारी ना रखें जो जहाँ पर आप पैसे या जेवर रखते हैं। अलमारी या तिजोरी के पास कभी भी भारू भारी वस्तु मत रखिएगा, वरना धन का नाश होगा, बरकत नहीं होगी। धन रखने के जगह पर कभी भी पानी का बर्तन, घड़ा, फ्रिज मत रखिए, वरना घर में रखा पैसा पानी की तरह खर्च हो जाएगा। तो ये तो थी कि कैसे आप अलमारी को और कहाँ रखें, लेकिन आप चाहते हैं कि धन टिके तो अलमारी के ऊपर क्या रखेंगे? अलमारी के ऊपर या तो आप लाल कपड़े में दो लौंग बांध कर रख दें, या फिर आप एक फिटकरी का टुकड़ा किसी कांच के बाउल में रख दें। आप देखिएगा आपका बरकत बढ़ जाएगा। धन्यवाद।